नमस्कार दोस्तों, shyam lca gs class में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा ये goldman paryavaran puraskar, goldman paryavaran puraskar 2023 में कितने लोगों को दिया गया और किस किस क्षेत्र में दिया जाए और यह पुरस्कार की शुरुआत कब से हुई और इस पुरस्कार से संबंधित जितने भी प-, जैसे ये, ये goldman paryavaran puraskar पर्यावरण के क्षेत्र में दिया जाता है, अब पर्यावरण से संबंधित कौन-कौन सा पुरस्कार दिया जाता है ये सभी प्रश्न बताऊंगा। ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो रहेगा, इसलिए इसको आप अच्छे पूरे देखने की कोशिश कीजिए। ठीक है दोस्तों, तो मैं शुरू करता हूँ। goldman paryavaran puraskar 2023 ईस्वी में, याद रखिएगा, पहले याद रखिएगा goldman paryavaran puraskar इसे, इसे किस नाम से जानते हैं? इसे ग्रीन नोबेल के नाम से जानते हैं। किस, किस नाम से जानते हैं? ग्रीन नोबेल के नाम से जानते हैं। किसे, किसे? goldman paryavaran puraskar को इसे ग्रीन नोबेल के नाम से जानते हैं। याद रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन। इस पुरस्कार की शुरुआत किसने की? रिचर्ड और रोडा गोल्डमैन ने किया। कौन सा goldman paryavaran puraskar की शुरुआत किसने की? रिचर्ड और रोडा गोल्डमैन ने किया था। और goldman paryavaran puraskar की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में। याद रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और डायरेक्ट आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा कि goldman paryavaran puraskar किस क्षेत्र में दिया जाता है, इसकी शुरुआत कब हुई, तो इसकी शुरुआत पूछेगा तो उन्नीस सौ नवासी में। दो हज़ार तेईस में कितने व्यक्ति को दिया गया, इसका जवाब आप लोग कॉमेंट सेक्शन में दीजिएगा कि goldman paryavaran puraskar 2023 में कितने व्यक्ति को दिया गया, इसका जवाब आप लोग कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। देखिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्ति है, इसमें जिसको दिया गया वो बहुत, जो इसमें एलसेंडा, एलसेंडा कोराप को दिया गया, एलसेंडा कोराप को दिया गया। इसको क्यों याद रखना है दोस्तों, ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। जितने व्यक्ति को दिया गया इसमें सबसे महत्वपूर्ण है एलसेंडा कोराप। किस देश का है? ब्राजील का है। किस देश का है? ब्राजील का। याद रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और अमेजन वर्षावन, इसको एलसेंडा कोराप को, एलसेंडा कोराप को जो goldman paryavaran puraskar दिया गया, पेड़ों की कटाई को, कटाई को रोकने के लिए दिया गया। किस लिए दिया गया? पेड़ों की कटाई को रोकने के लिए दिया है। याद रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अब देखिए अमेजन वर्षावन कहाँ है? ब्राजील में। अमेजन वर्षावन को पृथ्वी का फेफड़ा कहते हैं। पृथ्वी का फेफड़ा किसे कहते हैं? अमेजन वर्षावन को। अब विश्व में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है कहाँ? अमेजन वर्षावन में। विश्व में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है कहाँ पाई जाती है? अमेजन वर्षावन में। याद रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अब देखिए रिचर्ड और रोडा गोल्डमैन ने goldman paryavaran puraskar की शुरुआत की थी, इसी के नाम पे हुआ था। इसे ग्रीन, ग्रीन नोबेल के नाम से भी जानते हैं। इस पुरस्कार में, किस पुरस्कार में? goldman paryavaran puraskar में कितने, कितने रुपए की राशि दी जाती है? तो याद रखिएगा 3.8 लाख डॉलर रुपए की राशि दी जाती है। नजर रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अब देखिए जो goldman paryavaran puraskar तुर्की के जफर काया को भी दिया गया है, नजर रखिए, ये याद नहीं करना लेकिन एक बार देख लीजिए। और यूएसए के डायना विल्सन को दिया गया, इस पे भी नजर रखिए। जाम्बिया के चिलमुम्बा को दिया गया, जाम्बिया के चिलमुम्बा को दिया गया। इंडोनेशिया के डोलिमा लाही को दिया गया, इंडोनेशिया के डोलिमा लाही को दिया गया, याद रखिएगा महत्वपूर्ण। लेकिन आपके एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि जो goldman paryavaran puraskar कितने भारतीयों को दिया गया। तो अभी तक देखिए 2023 में तो किसी भारतीय को नहीं दिया गया, लेकिन याद रखिएगा जो पहले जो भारतीय को दिया गया था goldman paryavaran puraskar, उस पर नजर रखिएगा। तो प्रफुल्ल सामतारा को दिया गया। प्रफुल्ल सामतारा को गोल्डन paryavaran puraskar कब दिया गया? 2017 में, नजर रखिएगा। रमेश अग्रवाल को भी दिया गया है 2014 में, नजर रखिएगा। रसीदा एवं चंपा, रसीदा राशिदा और चंपा को 2004 ईस्वी में दिया, इस पर भी नजर रखिएगा। एमसी मेहता को कब दिया गया? उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में दिया गया। ये सभी, अब मेघा पाटेकर को भूलिएगा नहीं, बहुत बार पूछा हुआ कि मेघा पाटेकर को goldman paryavaran puraskar कब दिया गया? उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी में। और सेबी को वैधानिक दर्जा कब दिया गया? उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी में, इस पर भी नजर रखिएगा। और पर्यावरण के क्षेत्र में एक पुरस्कार और दिया जाता है, इसको नजर रखिएगा। ग्लोबल 500 पुरस्कार की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ सतासी में, याद रखिएगा। लेकिन पर्यावरण के रक्षा में सुधार के लिए दिया जाता है। कौन सा? ग्लोबल 500 पुरस्कार उन्नीस सौ सतासी में पर्यावरण को रक्षा के लिए दिया जाता है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन। अब देखिए, अब देखिए कोप 27 बहुत बार पूछा हुआ, कोप 27 मिस्र में आयोजित हुआ। कब आयोजित? तो मिस्र में, लेकिन मिस्र में जगह पूछेगा कहाँ? शर्म अल शेख में, शर्म अल शेख में। तो पूछेगा कोप 27 कहाँ आयोजित हुआ है? तो मिस्र में। और कोप 28 यूएई में होगा। कहाँ आयोजित होगा? यूएई में, नजर रखिएगा। अब देखिए जैव विविधता, जैव विविधता को कम करने के लिए को, कोप सीओपी कोप 15 का आयोजन किया। कोप 50 का हाल ही में कहाँ आयोजित किया गया? तो कनाडा में, कनाडा मॉन्ट्रियल में, मॉन्ट्रियल शहर कनाडा में, याद रखिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपके एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन। कुछ और क्वेश्चन जो पर्यावरण क्षेत्र से ही संबंधित है। देखिए मॉन्ट्रियल protocol कब शुरू हुआ, और ये बहुत बार पूछा हुआ। मॉन्ट्रियल protocol 16 सितंबर उन्नीस सौ सतासी को शुरू हुआ। कब शुरू हुआ? 16 सितंबर उन्नीस सौ सतासी को। याद रखिए विश्व ओजोन परत को संरक्षण के लिए ये मॉन्ट्रियल protocol लाया गया। कब? 16 सितंबर उन्नीस सौ सतासी को। लेकिन ozone Divas पूछे ना, तो ozone Divas कब मनाते हैं? तो ozone Divas पूछे, अगर ozone Divas पूछे तो ozone Divas 16 सितंबर को मनाते हैं, नजर रखिएगा। बहुत बार एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्योटो protocol का संबंध किससे? ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन को कम करने। क्योटो protocol का संबंध किससे? ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन को कम करने से संबंधित है, नजर रखिएगा। ये कब आया? क्योटो protocol कब आया? उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में आया। कहाँ आया? जापान में, याद रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। Prithvi Sammelan कब हुआ? उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी में। कहाँ? रियो, ब्राजील, रियो रियो ब्राजील में आया था। पृथ्वी सम्मेलन का रिपोर्ट का नाम क्या है? एजेंडा 21। नजर रखिएगा, महत्वपूर्ण। वैसे भी डायरेक्ट पूछेगा पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ? उन्नीस सौ बिरानवे। कहाँ हुआ? रियो डी जेनेरो ब्राजील में हुआ, नजर रखिएगा। और पृथ्वी सम्मेलन का रिपोर्ट का नाम क्या है? एजेंडा 21 है। तो ये सभी क्वेश्चन आप एग्जाम के लिए, आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। ये सभी क्वेश्चन को आप नजर रखिएगा। goldman paryavaran puraskar 2023 में कितने लोगों को दिया गया, इसका जवाब आप लोग कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। और इसमें इसको भूलिएगा नहीं, एलसेंडा कोराप को दिया गया है, इसको नजर रखिएगा। ये नाम आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, बार बार ये पूछेगा एलसेंडा कोराप को क्यों दिया गया, पेड़ों की कटाई को रोकने के लिए दिया गया था। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आवे तो आप लाइक कर देना और शेयर भी कर देना। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।